गुड मॉनिंग इस्टूडेंट्स आज मैं आपको आपकी जो हिंदी फर्स्ट बुक है वासा कौसल उसका उसमें जो हमारा लेसन है उसमें से पार्थ तीन वर्ण और वर्ण माला पढ़ा रही हूँ तो आपको इसे ध्यान से सुनना है और ध्यान देना है कि हमें किस्टंग से यह समझना है तो देखे इसमें दे रखा सबसे पहले देखो पार्थ का नाम है वर्ण और वर्ण माला तो सबसे पहले हमें देखना है वर्ण तो वर्ण जो होता है यह आ से ग्यान तक जितने भी अ होते हैं और जो वर्ण माला अब आगे इसमें वर्ण माला तो आ से ग्यान तक को ही वर्ण माला कहते हैं आ से जो ग्यान तक अक्छर होते हैं उन्हें ही वर्ण माला कहते हैं तो सबसे पहले आ रखा है हमारा सबसे पहले इसमें है वर्न, क्या है वर्न, तो भासा की सबसे छोटी धनी वर्न कहलाती है, सबसे पहला जो हिंदी सेखने में, जब हम हिंदी को सेखते हैं, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, वर्न का इस्तिमाल ही करते हैं, वर्न या अक्षर, तो भासा की सबसे छोटी धनी क्या है, वर् आज भी कहते हैं, धनी को क्या कहते हैं, आवाज भी कहते हैं, तो इसमें यही दिया गया है, कि जैसे देखो, हमें वो बनाने हैं, कोई सब्द लिखा हुआ है, कोई सब्द लिखा हुआ है, का, ला, मा, कलम, जब हम इसे लिखेंगे, तो का, धन, ला, धन, मा, तो क्या या सब्ध बन गया,慢慢 गया और यह क्या है? अक्षर, यह Красण तो यही अक्षर या वर्ण यहीर कहा हैbron या इसे वर्ण कहेंगे या अक्षर भी कहेंगे तो देखो इसमें example दे रखा है कि बच्चे ले कहा अम्मी मम्मी में क्तनी धनिया आगई आपैंके किदे धनिया आगे मा, आदा मा, फिर मा, मा पर बढ़ी की मात्रा, तो पहले आएगा मा, धन, अ, धन, मा, धन, मा, तो देखो इन बे हलंद लगे हुए नीचे, धन, इ, तो क्या बन गया ये, मम्मी, तो इसमें किदे धनिया आई, पांस धनिया मिलके एक सब्द बना है, तो ये सबी ये ही वर्ण कहलाती है, हम अपने आसपास भी बहुत सी धनिया सुनते हैं, आवाजे जो आती हैं, वो क्या है, धनिया ही है, तो क्या है, वो ही, जैसे क्या है, कहीं पर तुम्हें सुनाई दे रहा है, कहीं पर किसी का फॉन में कोई रिंग आ रही है, तो रिंग के आवाज कुछ भी हो सकती है तो हमें के ओओ आवाजें सुनाई देती हैं, कोईガाड़ी चल दिए तो गाड़ी के चलने के आवाज भी हमें सुनाई देती है, हमें एसास हो जाता है कि गाड़ी जा रही है कहीं पर bell, इसकृल में जब पढ़ते हैं करें विठ्ट पता चलजाता है कि अब हमारा सेंग इस हिए तो हो गया है यही क्या होता है यही क्या है धनिया है दिन initiatives कर दो सुनना है इसमें यही है वर्ण अब आगया आपका वर्ण माला क्या आगया वर्ण माला तो वर्णों के करमवार समुवा को देखो वर्ण एक आ से ज्यान तक जो होता है उस समुवा को क्या कहते हैं वर्ण माला कहते हैं उसके बादा है आपके वर्णों के रूप इसमें वर् कितने रूप होते हैं दो रूप स्वर बेंजन अभी आपकी छोटी क्लास है जब आप बड़ी क्लास में जाओगे तब आप इनको सही तरीके से समझ पाओगे पर एकजामपर के लिए मैं आपको समझा देती हूं देखो सबसे पहले आता वर्ण माला में सबसे पहले आते हैं स्वर क्या आते हैं स्वर तो स्वर जो हमारे होते हैं वो होते हैं आ से आ तक कौन से होते हैं स्वर आ ए ई ओ ये क्या हैं स्वर हैं इनकी संख्या होती हैं ग्यारा कितने संख्या होती इनकी ग्यारा तो हिंदी वासा में स्वरों की संख्या ग्यारा होती है और स्वर क्या हो जिन वर्णों को बोलने में दूसरे वर्णों की साहिता नहीं ली जाती है। जिन वर्णों को बोलने में दूसरे वर्णों की साहिता है। जिन वर्णों को बोलने में हमेशा दूसरे वर्णों की साहिता लेनी पड़ती है। उन्हें वेंजन कहते हैं। हिंदी भासा में 33 वेंजन होते हैं। इन में आ मिला हुआ है। देखो जिस का लगता है ना का बोलते हैं का तो उसमें आ आ रहा है का दद आ का दन आ यह। और मिलके क्या बनेगा। खा गा तो इसमें हमेशा स्वरों की साहिता ली जाती है। तो जिन वर्णों को बोलने में दूसरे वर्णों की साहिता लेनी पड़ती है। उन्हें वेंजन कहते हैं। और अक्षत्रग्या यह क्या है। मुक से निकली तथा कानों से सुनी, छोटी से छोटी धनी वर्ण कहलाती। जो भी हम सुनते हैं या हमारे मुँआ से निकलती हैं उसे क्या कहते हैं? वर्ण कहते हैं। तो आपका आज का आप मैं आपसे यही वो request करती हूँ कि आप इसको ध्यान से सुने और समझे और समझने की कोसिस करें जहां पर आपको लगता कि इसमें क्या तुद फिर से सुने और फिर से उसे समझे तो आज के लिए मैंने आपके लिए चोटा सा होमबग तयार किया है तो सबसे पहले आप लिखोगे पार्थ नंबर तीन हग्यास कार्य लिखोगे और देखो इसमें है प्रस नंबर एक वर्ण किसे कहते हैं बासा के सबसे छोटी ध्वनी या आवाज वर्ण कहलाती है का धनला धन मा कलम वर्ण कितने प्रकार के होते हैं तो वर्ण दो प्रकार के होते हैं श्वर बिंजन वर्ण माला किसे कहते हैं वर्णों के करमवार समुको वर्ण माला कहते हैं